इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. एंट्रोफिट ओरल सस्पैंशन डायरिया के इलाज के लिए इस्तिमाल की जाने वाली एक प्रिस्क्रिप्शन दवा है. यह दवा आंत में अच्छे बैक्टीरिया के संतुलन को बहाल करके एक प्रोबाउटिक काम करती है, जो एंटिबाउटिक दवाओं के उप्योग के बाद या आतों के संक्रमन के कारण परिशान हो सकती है. एंट्रोफिट ओरल सस्पैंशन भूजन के साथ या उसके बिना खुराक और अवधी में डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार लिया जाता है. आप इस दवा को ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन यानि की ओरिस्क के साथ ले सकते हैं, क्योंकि यह परियाप तरल और इलेक्ट्रोलाई प्रतिस्थापन प्रदान करने में मदद करेगा. आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिती पर निर्भर करती है और आप दवा के प्रति कैसी प्रतिक्रिया करते हैं. आपको यह दवा तब तक लेनी चाहिए जब तक कि आपका डॉक्टर आपको रुखने के लिए न कहे. अपने चिकित्सक को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं, क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं. सबसे आम दुशप्रभाव सूजन और पेट फूल ना है. इनमें से अधिकान शस्थाई हैं और आम तोर पर समय के साथ हल हो जाती हैं. अपने चिकित्सक से सीधे संपर्क करें यदि आप इनमें से किसी भी दुशप्रभाव के बारे में चिंतित हैं. इस दवा को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको लीवर या किड्नी की समस्या है. गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें. और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.